नमस्कार एंजॉय फ़ूड एंड ट्रैवल में आपका स्वागत है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे और सुरक्षित होंगे। आज हम बनाएँगे पालक मलाई मटर। उसके लिए आपको चाहिए जीरा पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च, दालचीनी का पाउडर, तीन ताज़ी बारीक कटी हुई पालक, क्रीम, आधा कप मटर, चार सूखी लाल मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, एक चौथाई कप लहसुन बारीक कटा हुआ और तेल। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले एक पैन में तेल गरम करें। अब इसमें सूखी लाल मिर्च और कटा हुआ लहसुन मिला दें। लहसुन को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनें। लहसुन भून जाए तो इसमें नमक स्वाद अनुसार, आधा टीस्पून दालचीनी का पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, इन सबको अच्छे से मिला दें। भुने हुए मसाले में हरे मटर मिला के चार से पाँच मिनट और भून लें। अब इसमें एक कप क्रीम मिला दें और इसको उबलने के लिए रख दें। क्रीम में उबाल आने लगे तो इसमें कटी हुई पालक भी मिला दें। पालक और क्रीम को आपस में अच्छे से रचने तक मध्यम आंच पे पकाएँ। बीच बीच में इसको मिलाते रहें।
थोड़ी सी इसमें काली मिर्च मिला दें और सब्ज़ी को थोड़ी देर और पकने दें। पालक मलाई मटर बनके तैयार है। इसको पकाने में मुझे 15 मिनट लगे हैं मध्यम आंच पे। अब इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लें। तो दोस्तों, हमारे स्वादिष्ट क्रीमी पालक मलाई मटर बनके तैयार है। इसको आप उबले हुए चावल या रोटी परांठे के साथ खा सकते हैं। इसको बनाना आसान है, खाने में बहुत ही मज़ेदार है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे channel enjoy food and travel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगली बार फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।